नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel Arup Kumar Giri. तो देखिए दोस्तों, जितने भी RRB ntpc cbt2 के यहाँ पर कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने यहाँ पर अपना लेवल सिक्स और लेवल फोर का एग्जाम दिया है नाइन्थ मई और टेंथ मई को, आप सभी कैंडिडेट्स के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट यहाँ पर रेलवे की तरफ से यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई है ऑफिशियल वेबसाइट में। और ये क्या अपडेट आई है आप सभी कैंडिडेट्स के लिए, इन सभी चीज़ों को आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं, डिस्कस करेंगे। इसलिए वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं कि क्या ऑफिशियल अपडेट आप सभी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर आई हुई है। तो देखिए दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो जारी किया गया है ministry of railways PIB press release के द्वारा। ठीक है, अब यहाँ पर क्या डिटेल्स दिया हुआ है एक एक करके हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। ठीक है, आप लोग सबसे पहले देख सकते हो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज। नेक्स्ट आप लोग यहाँ पर नेक्स्ट देख सकते हो, that is second stage of CBT computer based test for non technical popular category exam was held on ninth and tenth में। यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि आपका जो एनटीपीसी का एग्जाम है, जो कि आपका सीबीटी टू का एग्जाम है, वो नाइन्थ एंड टेंथ में को आपका कंडक्ट करवाया गया था। इसके बाद level six CBT was conducted in one fifty six centres in one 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 cities across twenty five states. अब लेवल सिक्स का जो आपका एग्जाम था वो आपका एक सौ छप्पन सेंटर्स में करवाया गया था, जो कि आपका एक सौ ग्यारह शहर में था, अक्रॉस ट्वेंटी फाइव स्टेट्स में। और लेवल फोर का जो सीबीटी है वो आपका एटी नाइन सेंटर्स में करवाया गया था, जो कि आपका फिफ्टी सिक्स सिटीज़ में था और जो कि टोटली आपका सत्रह स्टेट में था। अब अब आते हैं कैंडिडेट के बारे में। यहाँ पे कैंडिडेट के बारे में क्या डिटेल्स दिया हुआ, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर इन्होंने लिखा है total one lakh twenty eight thousand seven hundred eight candidates appeared out of one lakh eighty thousand eight hundred eighty two candidate scheduled candidates. ठीक है, तो इन्होंने कहा है कि आपका जो कैंडिडेट्स अपीयर्ड की संख्या है यहाँ पर वो है आपका एक लाख अस्सी हज़ार आठ सौ बिरासी में से कुल एक लाख अट्ठाईस हज़ार सात सौ आठ कैंडिडेट हैं जिन्होंने यहाँ पर एग्जाम में अपीयर हुए थे आपके सीबीटी टू के लिए। उसके बाद first time Aadhaar based authentication was done for the candidates. आपका आधार बेस्ड ऑथेंटिकेशन भी यहाँ पे कंडक्ट करवाया गया। No normalisation needed due to RRB wise scheduling. यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन किसी भी प्रकार से यहाँ पे नीडेड नहीं था। ठीक है, अब यहाँ पर आते हैं जो यहाँ पे डिटेल्स इन्होंने क्या दिया हुआ है। Indian Railways conducted second stage computer based test of C E N one slash two thousand nineteen non technical popular categories recruitment on ninth and tenth में for level six and for level four. ठीक है, लेवल सिक्स में आपका टोटल वैकेंसीज कितना है सात हज़ार एक सौ चौबीस और लेवल फोर में इन्होंने कहा है एक सौ इकसठ पोस्ट है आपका। ठीक है, the total candidate scheduled were one lakh eighty thousand eight hundred and eighty two, एक लाख अस्सी हज़ार आठ सौ बिरासी आपके कैंडिडेट शेड्यूल थे आना। Out of which one lakh twenty eight thousand seven hundred and eight candidates appeared for the CBT. एक लाख अट्ठाईस हज़ार सात सौ आठ कैंडिडेट अपीयर्ड हुए थे सीबीटी के लिए। For the first time Aadhaar based authentication आपका करवाया गया। इसके बाद the second phase CBT was conducted in three shifts, तीन शिफ्ट्स में करवाया गया। That is two shifts were held for level six on ninth May and one shift was held for level fourth level four on tenth May. यानी कि दो शिफ्ट आपका लेवल सिक्स के लिए नाइन्थ मई को करवाया गया था और एक शिफ्ट जो है आपका लेवल फोर के लिए वो टेंथ मई को करवाया गया था। This the scheduling was done in such a way that candidates of one RRB are given same question paper so that there is no need of normalization. तो उन्होंने इस तरह से क्वेश्चन पेपर को सेट कर रखा था कि इन फ्यूचर इसके लिए नॉर्मलाइजेशन की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। The level 6 CBT was conducted in 156 centers in 111 cities across 25 states. The overall attendance for level 6 was about 74%. यानी कि आपका जो जितने भी कैंडिडेट्स जो है यहाँ पर लेवल 6 के लिए अपीयर हुए थे उसमें आपका अटेंडेंस जो है कैंडिडेट्स का वो 74% रहा। अब बात करते हैं लेवल फोर के बारे में, जहां पे आपका जो लेवल फोर है वो आपका 89 सेंटर्स इन 56 सिटीज़ में कंडक्ट करवाया गया था। Overall attendance was about 60.5%। Level four में जो आपका अटेंडेंस था वो 60.5% था। Special train were run by Indian Railways to facilitate movement of candidates. Special train चलाए गए थे। तो देखिए दोस्तों, इन्होंने ये बहुत अच्छे से यहाँ पे डिटेल वाइज बता दिया है कि आपका जो लेवल फोर और लेवल सिक्स में कितने कैंडिडेट्स को बुलाया गया था और कितने कैंडिडेट्स यहाँ पे अपीयर हुए हैं। टोटल इन्होंने एवरेजली बता भी दिया कि कितने परसेंटेज में कैंडिडेट्स यहाँ पर अपीयर हुए हैं। तो ये काफ़ी अच्छी खबर है। काफ़ी कैंडिडेट्स को ये डाउट रहता है कि भाई हम लोगों ने एग्जाम तो दिया है तो कितने कैंडिडेट्स जो एग्जाम में अपीयर हुए हैं। इससे क्या होता है कि आप लोग जो है कि एवरेजली डिटेल निकाल सकते हो कि हाँ इस इतना एक्सपेक्टेड कट ऑफ हम लोग कर सकते हैं, एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जिसके हिसाब से जो हम लोग क्वालिफाई करेंगे नेक्स्ट राउंड के लिए, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छे से डिटेल वाइज यहाँ ने पीआईबी के थ्रू यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने अपना डिटेल्स जारी किया है एग्जाम अटेंडेंस के बारे में, सभी डिटेल्स को इन्होंने दिया है। अब हम लोग इंतजार कर सकते हैं कि काफ़ी जल्द जो है हमारा जो बाकी के लेवल्स जितने बाकी है, जैसे कि लेवल फाइव हो गया, लेवल टू हो गया, लेवल थ्री हो गया, इनका भी शेड्यूल बहुत जल्दी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज की तरफ से जारी कर दिया जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट रहेगी आपके मन में प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोगों को रिप्लाई जरूर करूंगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब रखिएगा, ताकि कोई भी अपडेट आएगी आपका एनटीपीसी या ग्रुप डी के रिगार्डिंग मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।